नमस्कार, स्वागत है आपका Bhakti Top20 में। आइए आपको देते हैं धर्म और आध्यात्म जगत से जुड़ी हुई 20 बड़ी जानकारियां। गया में विश्वविख्यात महाबोधि मंदिर की सुरक्षा को लेकर अब पुलिस और प्रशासन दोनों मिलकर नए ट्रैफिक प्लान्स बनाने जा रहे हैं। इस कड़ी में प्रशासन ने काम करना शुरू भी कर दिया है। जल्द ही नए ट्रैफिक प्लान्स का प्रारूप तैयार कर लागू किया जाएगा। पाकिस्तान में स्थित शिव मंदिर कटासराज का दर्शन व जलाभिषेक करने के लिए इस बार महाशिवरात्रि पर मुजफ्फरपुर से 5 लोगों का चयन हुआ है। आपको बता दें कि 1972 में भारत पाक के बीच एक समझौता हुआ था। इस समझौते के तहत हर वर्ष भारत से 200 व्यक्तियों को कटासराज दर्शन के लिए केंद्र सरकार अपने खर्च पर भेजती है। दुनिया की पहली वैदिक घड़ी 2 अप्रैल को उज्जैन में टावर चेक पर स्थापित की जाएगी। इसमें ग्रीनविच टाइम जोन के 24 घंटों को 30 मुहूर्त में विभाजित किया गया है। इस घड़ी को मोबाइल और टीवी पर भी सेट किया जा सकेगा। महाशिवरात्रि पर दर्शन करने जाने वाले लोगों को इस बार कर्कराज मंदिर क्षेत्र में वाहन पार्क करने होंगे। यहां लगभग 500 वाहनों के लिए पार्किंग की जगह बनाई गई है। फिर वहां से मैजिक और मिनी बस के जरिए श्रद्धालुओं को नरसिंह घाट के नजदीक झालरिया मठ तक लाया जाएगा। ब्रिज में होली के 40 दिनों के रंगोत्सव की शुरुआत हो चुकी है, जिसमें देश के साथ साथ विदेशों से भी बड़ी संख्या में भक्त शामिल होते हैं। जानकारी के अनुसार इस साल 10 मार्च को नंदगांव में फाग आमंत्रण महोत्सव और बरसाना में लड्डू होली खेली जाएगी। माता वैष्णो देवी के भक्तों को मिलने वाली सुविधाओं में और ज्यादा इजाफा किया जाएगा। इसके लिए प्रसाद योजना के तहत पूरा प्रारूप तैयार किया जा रहा है। इसके जल्द ही लागू होने की उम्मीद भी है। इसके तहत जम्मू कश्मीर के पर्यटन स्थलों को भी विकसित किया जाएगा। केदारनाथ धाम में पिछले दिनों भारी बर्फबारी के बाद धूप देखने को मिली। आपको बता दें कि इस बार केदारनाथ धाम में इतनी बर्फ पड़ी थी कि मंदिर के बाहर नंदी बाबा की प्रतिमा भी दिखाई देनी बंद हो गई थी। माना जा रहा है कि केदारनाथ में कपाट खुलने से पहले अप्रैल से बर्फ हटाकर श्रद्धालुओं के लिए रास्ता तैयार किया जाएगा। अब जल्द ही विदेशी श्रद्धालुओं के पास पहुंच सकेगा बाबा बैद्यनाथ धाम के प्रसाद में चढ़ने वाला पेड़ा। इसके लिए जिला प्रशासन ने मंदिर प्रशासन के साथ मिलकर पूरी रूपरेखा तैयार कर ली है। जल्द से जल्द इसे लागू करने का भी निर्देश दे दिया गया है। खूंटी जिले में मुरहू के महादेव मंडा परिसर में नवनिर्मित दुर्गा मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम का आयोजन किया गया। 5 दिनों तक चले इस कार्यक्रम में पूरे विधि विधान से सभी कार्यक्रम संपन्न हुए। मध्य प्रदेश के मंदसौर में प्रसिद्ध भगवान पशुपतिनाथ महादेव का मंदिर है। इस मंदिर में सहस्त्रेश्वर महादेव की प्रतिमा स्थापित की जा रही है। सहस्त्रेश्वर महादेव का शिवलिंग 2.5 टन का है और इसकी लंबाई और गोलाई 6.50 फीट है।
मध्य प्रदेश के सागर में स्थित मां जागेश्वरी मंदिर में साईं बाबा के 23वें स्थापना दिवस पर भव्य साईं रथ यात्रा निकाली गई। साईं बाबा स्थापना दिवस साईं भक्तों ने धूमधाम के साथ मनाया। साईं बाबा के गर्भगृह को शिरडी से आए गुलाब के फूलों से सजाया गया। एक तरफ जहां इंसानों की जरूरतें पूरी करने के लिए जंगलों से पेड़ काटे जा रहे हैं, तो वहीं उदयपुर शहर से 45 किलोमीटर दूर बड़गांव तहसील के मारूवास गांव में ग्रामीणों ने पेड़ों को ही भगवान मान लिया है। यहां देवता का आदेश लिए बिना लोग पेड़ तो क्या, पेड़ की टहनी तक नहीं काटते। यही कारण है कि इस गांव में मौजूद आनड़ा जी बावजी के मंदिर का निर्माण भी पेड़ों को बचाते हुए किया गया है। अयोध्या में भव्य राम मंदिर निर्माण की कड़ी में मंदिर की ऊपरी सुरक्षा के साथ ही जमीन के नीचे भी सुरक्षा कवच तैयार किया जा रहा है। अब मंदिर की 20 फुट ऊंची प्लिंथ के निर्माण के साथ रिटेनिंग वॉल का भी निर्माण शुरू कर दिया गया है, जिससे बाढ़ के समय सरयू नदी की धारा की चोट से मिट्टी के कटान को रोका जा सकेगा। वृंदावन स्थित चंद्रोदय मंदिर में श्री नित्यानंद महाप्रभु का आविर्भाव दिवस मनाया गया। भक्तों ने कई तरह के फूलों से मंदिर को सजाया। इसके बाद 56 भोग, पालकी उत्सव और वैदिक मंत्रोच्चारण के बाद पंचगव्य, फलों के रस, औषधि और पुष्पों से निताई गौर का महाभिषेक भी किया गया। पूज्य देवकीनंदन ठाकुर जी महाराज की आध्यात्मिक यात्रा के 25 वर्ष पूरे होने के उपलक्ष्य में 23 फरवरी से वृंदावन में शुरू होगी शिव महापुराण कथा। 1 मार्च तक चलने वाली इस कथा में पूज्य महाराज श्री भगवान शिव से जुड़े प्रसंगों का करेंगे वर्णन। परम पूज्य श्रीमद जगतगुरु रामानुजाचार्य स्वामी डॉक्टर राघवाचार्य जी महाराज के श्रीमुख से श्रवण कीजिए श्रीमद् भागवत कथा का। 20 फरवरी से अमेठी में शुरू होने जा रही इस कथा में महाराज श्री करेंगे भगवान कृष्ण की लीलाओं का बखान। पूज्य श्री गौरदास जी महाराज के सानिध्य में वृंदावन में चल रही है श्री गौरांग कथा। 21 फरवरी तक चलने वाली इस कथा में महाराज जी श्री कृष्ण चैतन्य महाप्रभु जी के पावन चरित्र का कर रहे हैं बखान। बिहार के सीतामढ़ी के धार्मिक महत्व में एक बार फिर से इजाफा हो रहा है। यहाँ देवी सीता का प्राचीन और ऐतिहासिक मंदिर है। अब यहाँ देवी सीता की विशाल प्रतिमा बनाने की तैयारियां की जा रही हैं, जिसकी ऊंचाई 251 मीटर होगी। इसके बन जाने के बाद ये दुनिया की सबसे ऊंची प्रतिमा होगी। 19 फरवरी से वाराणसी में श्रीमद् भागवत कथा का आयोजन होने जा रहा है। 26 फरवरी तक चलने वाली इस कथा में पूज्य भाई श्री लोगों को भगवान की लीलाओं से अवगत कराएंगे। आप दोपहर 3:30 बजे से इस कथा का प्रसारण संस्कार चैनल पर भी देख सकते हैं। मध्य प्रदेश के खरगोन में जिला मुख्यालय से करीब 6 किलोमीटर दूर राजपुरा गांव के पास संगमरमर से निर्मित इस्कॉन मंदिर बनकर तैयार हो चुका है। 19 और 20 फरवरी को मंदिर में प्रतिमाओं की प्राण प्रतिष्ठा की जाएगी।
तो ये थी धर्म और आध्यात्म जगत से जुड़ी हुई 20 बड़ी गतिविधियां। अगर आपके आसपास कोई धार्मिक या सामाजिक कार्यक्रम हो रहा है तो आप उसकी जानकारी हमें जरूर दें info@sanskargroup.in पर। ये हमारा ईमेल आईडी है। इस ईमेल आईडी पर आप हमें सारे इन्फॉर्मेशन मेल कर सकते हैं ताकि उन खबरों को हम दिखाएंगे भक्ति टॉप 20 में। आज के लिए सिर्फ इतना ही। आपसे फिर होगी मुलाकात कुछ और नई जानकारियों के साथ। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाजत। नमस्कार।